Hello everyone, welcome to next vlog. मैं हूं Jojo Wheelie और आप लोगों के लिए लेकर आया एक नया व्लॉग। सो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में बताएं कि अगला व्लॉग हम कौन सी गाड़ी कौन सी चीज़ के ऊपर बनाने वाले हैं। सो अब mahindra scorpio n के ऊपर बहुत सारे व्लॉग होने वाले हैं। जिस वेरिएंट में मैं इस वक्त बैठा हुआ हूँ वो है z8l, जो लग्जरी वेरिएंट है वो। आज हम बात करेंगे कि DIS मतलब ड्राइवर इंफॉर्मेशन जो सिस्टम है फ्रंट के अंदर, ड्राइवर के जो सामने वाली जो स्क्रीन है उसमें क्या-क्या बटन है, क्या-क्या उनके फंक्शन है, इसी के ऊपर पूरा का पूरा व्लॉग होने वाला है। सो सब्सक्राइब कर दो। कैसे तैसे करके इस गाड़ी के ऊपर व्लॉग बनाने का मौका मिला क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर कम है। सो आई होप ऐसा आने वाले किसी भी गाड़ी से रिलेटेड हमारे पास प्रॉब्लम आए नहीं। सो, क्योंकि मोटिवेशन बहुत जरूरी है। तो आइए व्लॉग को शुरू करते हैं। करते हैं ड्राइवर इंफॉर्मेशन सिस्टम, जो फ्रंट वाली जो स्क्रीन है इसके बारे में। अब ये जो स्क्रीन है फ्रंट वाली, इसमें क्या-क्या चीजें हैं। सबसे पहले इनको कंट्रोल करने के लिए हमारे पास में यहाँ पे बटन है। सो ये क्रूज कंट्रोल सेट करना, और ये वाले जो तीन बटन है तो क्रूज के आगे ये जो तीन बटन है हमारे पास में ये आ गए इस स्क्रीन के लिए, जिसके अंदर बुक ओपन करना और कौन से पेज पे आप जाना चाहते हो वो, उसके नीचे नेक्स्ट और प्रीवियस और एंटर करके आप उसके अंदर जा सकते हो। और फेवरेट के ऊपर तो आप शॉर्ट्स देख ही चुके हो कि इसको प्रेस करके कैसे फेवरेट सेट करते हो। सो अब, अब मैं बात करता हूँ सीधे के सीधे अंदर की स्क्रीन। तो ये हमारा आरपीएम मीटर हो गया, जिसमें इंजन लाइट अभी ऑन है, इंजन ऑन करने पर ऑफ हो जाती है। हमारे पास डीजल गाड़ी है, 5000 आरपीएम इसके पीक आरपीएम है, उससे ऊपर जाने पर रेड लाइट में दिखाने लग जाएगा। कोने पर हमारे पास में यहाँ पर टाइम आ रहा है और टाइम के साथ में इधर की तरफ आ रहा है क्या बाहर का टेम्परेचर है वो। सो 29 इस वक्त टेम्परेचर है बाहर का सेल्सियस के अंदर। नीचे की तरफ जिप जैप जूम मोड जो भी आपने कर रखा है, जैसे जैप है इस वक्त तो वो उस पर आ रहा है। हरदम आपकी गाड़ी जिप जैप पे रहेगी। जिप और जूम करने के लिए आपको हर बार सेट करना होगा। बीच में नीचे की तरफ कुछ लाइट्स है कि ये दरवाजा खुला हुआ है, सीट बेल्ट नहीं लगा रखा है, भाई साहब लगा लो, गाड़ी चलाते हो सीट बेल्ट हरदम लगाना चाहिए। कोने पे कितने किलोमीटर चल गई ये लिखा हुआ आ रहा है। इधर की तरफ फ्यूल कितना है वो लिखा हुआ है। फ्यूल के साथ में एरो बना हुआ है, इसका मतलब फ्यूल टैंक इधर की तरफ है, इस तरफ। और ये हमारा आ गया कि गाड़ी का इस वक्त टेम्परेचर कितना है, engine temperature. Right hand side हमारे पास में स्पीडोमीटर आ गया। सो 220 इसकी टॉप स्पीड लिखी हुई है, स्पीडोमीटर में देख रहे हो आप। साथ में पार्किंग ब्रेक की लाइट जली हुई है कि इस वक्त पार्किंग ब्रेक लगा हुआ है। सो इसमें मैनुअली पार्किंग ब्रेक है जो कि लगा हुआ है। अब अपन बात करते हैं बाकी फंक्शंस की। तो सबसे पहले इस स्क्रीन में आप गए बुक में, तो आपके पास में आ रहा है डिजिटल स्पीड। आप डिजिटल स्पीड पे यस करो तो आपके पास में जैसे सिविक वगैरह में आती वैसे डिजिटल स्पीड आ गई। कोने पर एंटर बटन है, इसको आप प्रेस करके रखोगे लगातार तो उससे होगा क्या, आपकी स्क्रीन में बाकी सारी रोशनी चली जाएगी, सिर्फ और सिर्फ बीच वाली स्क्रीन रहेगी, ताकि आप और ज्यादा फोकस होके चला सको। वापस एंटर बटन को प्रेस करोगे और वापस इसमें लाइट आ जाएगी। सेम टाइम पर मैं आगे की तरफ चलता हूं तो अब यहां पर आया तो व्हीकल इन्फो आया। अब व्हीकल इन्फो में क्या क्या चीजें हमारे पास है, पहला टायर प्रेशर मॉनिटरिंग, क्या क्या टायर प्रेशर है वो पीएसआई के अंदर। दूसरा टायर टेम्परेचर, क्या क्या टायर टेम्परेचर है वो। तीसरा इसके अंदर आया पावर और टॉर्क। सो जब मैं गाड़ी चलाता हूं तो ये जो फिगर है ना, ये ऊपर नीचे भाग रहे होते हैं। सो ये रही सारी की सारी इस व्हीकल इन्फो के अंदर। व्हीकल इन्फो पे आया और नेविगेशन पर आया तो नेविगेशन पर आने पर आपका जो भी रूट सेट होगा उसके हिसाब से चल रहा होगा। सो और भी बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में हम देखेंगे कि हम इसे एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले से कनेक्ट करेंगे तो ये कैसे दिख रहा होगा और बाकी में कैसा दिख रहा होगा। उसके बाद में सेटिंग्स बाद में देखेंगे, लास्ट लास्ट में व्हीकल अलर्ट हिस्ट्री, अगर इसमें किसी भी प्रकार की अलर्ट हिस्ट्री होगी वो इसमें दिखा दी जाएगी। सो गाइस बहुत सारे लोग पूछते हैं ना ये लाइट किसकी है, प्लीज आप अपनी थार और बाकी गाड़ियों में इसको चेक कर लें। फिर ड्राइव इन्फो के अंदर अगर मैं गया तो ड्राइव इन्फो पे आया, ट्रिप ए क्या है, ट्रिप बी क्या है और टाइम क्या है। सो मैं क्या कर सकता हूँ, और हाँ ड्राइवर अटेंशन लेवल, सो इसमें ड्राइवर ड्राउजीनेस करके एक फंक्शन है, अगर आप नींद ले रहे होंगे या झपकी सी आ रही होगी तो ये अटेंटिव लेवल कम हो जाएगा, पंद्रह मिनट आपको रेस्ट करना पड़ेगा, जिसको आप बंद भी कर सकते हो। सो अगर मैं ड्राइव इन्फो के अंदर ट्रिप ए ट्रिप बी को गायब करना चाहूँ, मतलब वापस रीसेट करना चाहूँ, तो इसको लॉन्ग प्रेस करके रखोगे, देखो मैंने इसको लॉन्ग प्रेस करके रखा और ये ट्रिप हो गया मेरा जीरो। सो ट्रिप वन टू इस तरीके से मैं एडजस्ट कर सकता हूँ। मैं नेक्स्ट आया फ्यूल इन्फो पे। सो फ्यूल इन्फो पर जाने पर पहला अभी मेरी गाड़ी में रेंज कितनी है, दूसरा इस वक्त इसका माइलेज कितना है। तो गाइज मैं बता दूं ये गाड़ी खड़ी की खड़ी है, ये शोरूम के अंदर है, बाहर नहीं है। सो ये एग्जैक्ट माइलेज नहीं है। अगर मुझे रीसेट करना है तो मैं एंटर दबा के इसको रीसेट भी कर सकता हूँ। नीचे हमारा डीएफ लेवल है जो कि है 93%। सो इसमें आई गेस 20 लीटर का टैंक होगा, थार वगैरह में इनमें सब में 20 लीटर का टैंक आता है। ये कम होते होते आपको फिल करवा लेना चाहिए, हालांकि जब आप सर्विस कराते हो उसके हिसाब से सेट होता है, मगर अगर आपकी गाड़ी लिम मोड में चली जाए, आप चक्का पक्का चेक करो कि वो डीएफ लेवल कम तो नहीं हो गया। अब मैं अगली जिस चीज़ के ऊपर बात करने वाला हूँ वो है डिजिटल स्पीड। डिजिटल स्पीड के बारे में हमने बात कर ही लिया था, चलो बैक आ जाते हैं। अब सबसे मोटी चीज़ के ऊपर चलते हैं, वो है सेटिंग। सो जैसे आप सेटिंग में जाते हो वैसा ही पहला आपके पास में आता है एईएफ ऑटो रीसेट, मतलब average fuel economy auto reset. तो यहां से आप क्या कर सकते हो, आफ्टर इग्निशन उसको सेट कर सकते हो, आफ्टर रिफ्यूलिंग सेट कर सकते हो, जिस हिसाब से भी आपका मन करे। मैं आ गया बाहर। अगला जो इसका मोड है वो ये है पैसेंजर एयरबैग अगर आपको ऑफ करना है तो यहाँ से आप उसे ऑफ कर सकते हो, मैं उसको ऑन रखना ही प्रेफ-, प्रेफर करूंगा। नीचे आ गया ड्राइवर ड्राउजीनेस डिटेक्शन। आपको अगर नहीं चाहिए कि भैया मेरे को तो मेरे हिसाब से गाड़ी चलानी है, तो आप क्या कर सकते हो, इस ड्राइवर ड्राउजीनेस को बंद भी कर सकते हो। मैं इसे चालू रखना ही प्रेफर करूंगा। वापस आओ सेटिंग के अंदर, ये क्या डिजिटल स्पीड पे आ जाती है गाड़ी। मैं आया सेटिंग के अंदर, सेटिंग में आया, थोड़े तेज जल्दी बोलेंगे।
टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम में क्या है, टीपीएमएस ऑटो लर्निंग, आप अपनी गाड़ी जब चला रहे हो तो ये आपको बता देगा क्या टेम्परेचर, वो टेम्परेचर है, प्रेशर है। फिल असिस्ट में क्या करेगा, जैसे वो प्रेशर ज़्यादा होगा वैसे वो आपकी गाड़ी बीप कर देगी। साउंड, ये बहुत अच्छी चीज़ है। साउंड में आप जाओगे तो आप जितने भी साउंड्स वगैरह चेंज करना चाहो वो कर सकते हो। इसके ऊपर भी अलग से एक व्लॉग बना देंगे पूरा का पूरा। उसके नीचे की तरफ आते हैं क्लॉक टाइप, एनालॉग और डिजिटल जैसा भी आपको पसंद है, इसमें आप क्लॉक भी डाल सकते हो। एक काम करते हैं, इसमें नीचे देखते हैं और क्या है। फैक्ट्री रीसेट आपको करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। अपन ना साउंड इसी में बता देते हैं। सो साउंड वाला जो बटन है इसके अंदर आपको क्या मिलता है, पहला आपको टर्न सिग्नल जो है वो किस आवाज में चाहिए। आवाज आई आपको? तो जब भी आप इंडिकेटर देंगे आप अपने हिसाब से उस आवाज को चेंज कर सकते हो, जो कि एक बहुत अमेजिंग चीज है। इट्स लाइक फोन में आप रिंगटोन चेंज कर रहे हो। आप नीचे की तरफ गए, टर्न सिग्नल की जो आवाज है उसको आप कम या ज्यादा भी कर सकते हो। अभी टू लेवल था, मैं इसको फुल कर देता हूँ। मैं आया वापस बैक, नीचे की तरफ गया नोटिफिकेशन साउंड में, तो नोटिफिकेशन में आपके पास जो आवाज आती है देखो, उसको भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। और अगर आपको नोटिफिकेशन का साउंड ज़्यादा चाहिए तो यहाँ से आप उस नोटिफिकेशन के साउंड को इंक्रीज भी कर सकते हो। सो, ये सारी की सारी चीज़ें आती है हमारी इस स्क्रीन के ऊपर। कमेंट बॉक्स में बताना कि और किस चीज़ के ऊपर हम व्लॉग बनाएं। अगर आप व्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हमें मोटिवेट करते रहें ऐसे व्लॉग बनाने के लिए। सो, आप लोगों का सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, यही हमको मोटिवेट करता है कि हम और खूब सारे व्लॉग बनाएं। तब तक स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी, अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले व्लॉग के साथ में।